Hello everyone, तो जो प्रीलिम्स सिंप्लीफाइड की बैच हम लोग की चलने वाली है, देखो इसको बैच कहना तो वैसे भी सही नहीं होगा, सिंपल सी बात है, एक एक कलेक्शन है जिसमें कुछ क्वेश्चंस दिए जाएंगे आपको डेली। सबसे पहले जो हमारा काम होगा उसमें सबसे बेसिक हम लोग ये रखे हैं कि आपको आपके साथ जो बेसिक कंसिस्टेंसी का इशू है वो खत्म हो, ठीक है। जैसे आपको डेली सुबह सुबह बता दिया जाएगा टॉपिक्स, ठीक है, जैसे टॉपिक्स डिफाइन कर दिया जाएगा, टॉपिक्स डिफाइन हो गया। जैसे मान लो मैंने मैं दो सब्जेक्ट को पैरेलल लेके चलूंगा, two subjects at a time, ठीक है, दो सब्जेक्ट्स एक साथ चलेगा। जैसे मैंने कल एक मॉडल डाला है जिसमें मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री और केमिस्ट्री को एक साथ मर्ज किया है, जनरल साइंस की पार्ट्स केमिस्ट्री को मर्ज किया है। देखो इससे क्या होगा ना कि आप मोनोटोनस फील नहीं करोगे, आपकी कोई भी शेड्यूल चल रही है it's okay, लेकिन आप इसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है। कुछ नहीं करना है, नॉर्मली आपको बस सुबह मैं शेड्यूल डालूंगा या फिर जिस भी दिन क्वेश्चंस मिलेंगे उससे एक दिन पहले वाली रात में मैं शेड्यूल डाल दूंगा कि आज आपको जैसे आज एडवेंट ऑफ यूरोपियन करना है, डिक्लाइन ऑफ मुगल करना है, या फिर अर्ली एटीन सेंचुरी में ब्रिटिश किस तरीके से अपने एडमिनिस्ट्रेशन को मैनेज किए थे, उसकी एक टॉपिक्स को आपको तैयार करना है। तीन टॉपिक मैंने बता दिया आपको, ठीक है। केमिस्ट्री में मैं जैसे मैंने मान लो एसिड बेस एंड सॉल्ट बोल दिया, ये चार टॉपिक आपको मैंने दे दिया। फिर अगर आप बोलोगे तो मैं आपको ये भी डिफाइन कर दूंगा कि किस तरीके से आपको कहां कहां से पढ़ लेना है। जैसे मैं एनसीईआरटी में मेंशन कर दूंगा, ये आपको क्लास एट्थ में मिल जाएगा, ये क्लास नाइन्थ में मिल जाएगा, या टेंथ इलेवंथ में मिल जाएगा, जहां मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, आप दिन भर आराम से इसको रिवाइज कर लेना। देखो एनसीईआरटी की समरी बुक बहुत सारी आती है, उससे आप रिवाइज करना। मेरी मानना तो बहुत ज़्यादा बल्कि बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, रिवीजन सेगमेंट को अच्छे से कर लेना। फिर देखो मेरा पार्ट क्या होगा, मैं क्या करूंगा, जैसे प्रीलिम सिंप्लीफाइड जो मेरा सेक्शन है उसमें मैं टॉपिक तो दे दिया आपको, सुबह सुबह आप कर लिए। शाम के समय आपको एक पीडीएफ मिलेगी, पीडीएफ में आपको मैक्सिमम पचास क्वेश्चन होंगे। देखो जो टॉपिक्स जैसा होगा उस तरह उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन फ्लक्चुएट भी कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम पचास क्वेश्चन होंगे। उसमें क्या करेंगे हम लोग, मेजॉरिटी ऑफ पोर्शन जैसे मान लो जीके जीएस चल रहा है उसके रखेंगे, और जो भी सेगमेंट्स होंगे उसमें उसको ज़्यादा ध्यान रखा जाएगा कि किस तरीके से डील किया जाए। देखो सबसे पहली बात तो ये है, हमारा ये मकसद होना चाहिए कि ईच क्वेश्चंस के साथ कोई भी क्वेश्चंस मैं डालूं तो उस क्वेश्चन के साथ आपको मल्टीपल कंसेप्ट मिले, ठीक है ना। मल्टीपल जो स्टेटमेंट्स होते हैं, मल्टीपल वेराइटीज जो क्वेश्चंस बनते हैं वो मिल जाए आपको, पहली बात। दूसरी बात ये होगा कि आपको उस एमसीक्यूज के साथ ये हो जाएगा कि आपके टॉपिक्स प्रिपेयर हो जाएंगे। तीसरी चीज क्या होगा, वो जो टॉपिक से रिलेटेड होगा, जैसे मान लो हम लोग एंग्लो मराठा वॉर पढ़ लिए, या एक क्वेश्चन आया इसमें एंग्लो मराठा वॉर डिस्कस हुआ था, ठीक है ना, उसकी मैं आपको हैंड रिटन स्निपेट दे दूंगा, ठीक है। लेट नाइट प्रोवाइड कर दूं या कल प्रोवाइड कर दूं, लेकिन कर दूं कर दिया करूंगा। हर एक लेक्चर की एक आपको एक से दो सीट में शॉर्ट समरी नोट्स मिलेगी, जिससे आप उस क्वेश्चंस को बार बार रिविजिट कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। साथ में ही इस जो भी पचास साठ क्वेश्चन, पचास क्वेश्चंस होंगे मैक्सिमम, कम भी हो सकते हैं लेकिन पचास में रखूंगा, ठीक है। तो आप एक काम कर लेना, उसकी वीडियोस आपको प्रोवाइड की जाएगी पूरी कंप्लीट डिस्कशन के साथ, ठीक है ना। तो इतना रहेगा मेरा कि हर दिन आपको कम से कम तीन से चार टॉपिक को अच्छे से Through the reverse engineering. Reverse engineering का क्या मतलब हुआ कि मतलब क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करके बिट बाय बिट तोड़ के उसको लेके आएंगे, ठीक है ना। अब आप बहुत सारे लोगों का डाउट है, मैक्सिमम जो मैसेज कर रहे हैं वो यही कह रहे हैं कि सर क्वेश्चन किस तरीके का होगा, क्या लेवल होगा, कैसा नहीं होगा, ठीक है ना। तो मैं यही करूंगा कि जैसे कोई भी एक क्वेश्चन है, देखो क्वेश्चन मैं खुद से फ्रेम तो नहीं करूंगा, ये तो आपको पता होगा, खुद से फ्रेम करने की बात की क्वेश्चन नहीं होती है। लेकिन हाँ, मैं NCERT, UPSC, स्टेट पीसीएस जैसे UPPCS, BPSC, MPPCS के जो अच्छे अच्छे लेवल, उम्दा लेवल के क्वेश्चंस है ना, वैसे क्वेश्चन जहां पे आप फंस सकते हो, वैसे क्वेश्चन जहां आपको लगता है कि हाँ यहां से कुछ इन्फॉर्मेशन निकलेगी और वो इन्फॉर्मेशन मेरे रेड डाटा बुक में होना चाहिए। रेड डाटा बुक कहने का मतलब हुआ वैसे शॉर्ट नोट्स जो आपको एग्जाम में आखिरी समय में काफी मदद करेगी, ठीक है। तो ये उस तरह के क्वेश्चन मैं डालूंगा। तो देखो मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूं आपको किस तरह के क्वेश्चन डाला जाएगा, ठीक है। जैसे देख लो, जैसे ये पहला क्वेश्चन हो गया, आप देख सकते हो Mansabdar, Mansabdari system was backbone of Mughals administration but it, it later it also become one of the important for its decline. तो इसको, इसमें हम लोग क्या क्या समझेंगे, इसमें हम लोग समझेंगे, पहले तो हम लोग समझ लेंगे कि आखिर मनसबदार्स होता क्या है, ठीक है, मनसबदार्स को समझेंगे, फिर डिक्लाइन ऑफ मुगल से कुछ पार्ट को समझेंगे, फिर जहांगीर में क्या कौन कौन सिस्टम थे, फिर शाहजहां, औरंगजेब और मोहम्मद शाह रंगीला किस तरीके से इसको फॉर मनसबदारी सिस्टम बिहेव करते थे, तो ये एक समझ में आ जाएगा। फिर इसी तरीके से देखो आप क्वेश्चंस को, ये सारे एनसीईआरटी के पॉइंट्स हैं। Which of the following historian had considered the problem of, of Jagir is one of the most prominent reason for the decline of Mughal Empire, ठीक है ना। तो पहले तो जागीर को समझ लेंगे, फिर जो कुछ हिस्टोरियंस हैं उनको समझ लेंगे। इसी तरीके से और देख लो कि मराठा का क्या ओपिनियन था विद रिस्पेक्ट टू, मतलब ऐसे क्वेश्चंस होंगे ना जिसको आपको वन लाइनर की तरफ फील नहीं होगा। क्वेश्चंस में कंसेप्ट डिस्कस होगा, क्वेश्चन में आपको बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में लिखोगे, वैसे नहीं भी लिखोगे तो मैं आपको हैंड रिटन खुद प्रोवाइड करने वाला हूँ, ठीक है। देखो मेरा एफर्ट लगेगा इसमें, इसलिए मैं इसको पेड रखा हूँ, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए मत बोलना कि पेड क्यों रखे हो ऐसे वैसे, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट लगेगा मेरे को। अब देखो ये क्वेश्चन हो गए। अब मैं आपको एक दो, ये सारे तो एमसीक्यू हो जो मैंने फ्रेम किया है आपको एनसीईआरटी वाले पैटर्न पे, ठीक है ना। अब इसी के साथ साथ कुछ क्वेश्चन, जैसे ये मान लो UPSC सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स 2022 का क्वेश्चन था, ठीक है। इंडियन हिस्ट्री के रेफरेंस में कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, तो डच के बारे में दिया हुआ है, फिर अल्फांसो डे अल्बकर्क के बारे में दिया हुआ है, फिर बीजापुर सल्तनत के बारे में डिस्कस। देखो इस क्वेश्चन से क्या क्या आप निकाल सकते हो, देखो अगर आप देखोगे तो इस क्वेश्चन से क्या क्या निकाल सकते हो। एक तो आप निकाल सकते हो अल्बकर्क के बारे में, फिर बीजापुर के सुल-, सुल्तान के बारे में, फिर इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी से related with the factory, with their factory in Madras, Vijayanagara empire से किस तरह का रिलेशन था with context with the company rule, फिर डच की स्टेब्लिशमेंट और उसकी फैक्ट्रीज के बारे में, गजपति रूलर्स के बारे में। मतलब इतने सारे क्वेश्चन से निकल रहे हैं ना कि मुझे लगता है कि ये क्वेश्चंस को अगर आप जानोगे, इसके स्टेटमेंट और आंसर को समझोगे तो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत मदद मिलने वाला है, ठीक है। एक आपकी कंसिस्टेंसी बनी रहेगी, क्वेश्चंस अच्छे अच्छे मिल जाएंगे और साथ साथ में ही कुछ देखो क्वेश्चंस तो बहुत पड़े हैं, सारे आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे, लेकिन एक प्रॉपर जैसे होगा ना डे बाय डे का गाइडेंस, वो मैं दे दूंगा आपको अच्छे तरीके से, उसको आप बहुत ढंग से तमीज से कर लोगे तो कम से कम आपकी एक पोजीशन होगी जिसमें आप इसको एग्जाम में कर लोगे, ठीक है। अब देख लो और क्वेश्चंस को देख लेते हैं। <clears throat> जैसे ये क्वेश्चन UPSC सिविल सर्विस 2003 में पूछा गया था, जिसमें एंट्री ऑफ यूरोपियंस में इंडिया में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो इस क्वेश्चन से क्या होगा, इस क्वेश्चन से यही होगा कि हम लोग समझेंगे कैसे पुर्तगीज आए, ठीक है ना, कैसे डच किस तरीके से उसका इंग्लिश, फिर दानिश, फिर फ्रेंच। तो ये सीक्वेंस था, सीक्वेंस को समझ लेंगे, कुछ बेसिक कंसेप्ट समझ लेंगे। समझने के साथ साथ मैं आपको नोट्स भी दे दूंगा। वैसे जो मैं वीडियो बनाऊंगा उसमें जो भी कंसेप्ट दूंगा आप उसको नोट्स में लिख भी सकते हो। इस ये जो पीडीएफ बनेगी ना वो मैं आपको प्रोवाइड कर ही दूंगा, ठीक है। तो पीडीएफ तो ले लेना, एमसीक्यू की कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से आप देख सकते हो, देखो ये क्वेश्चन जिसमें Anglo Maratha war, Mysore war और एंग्लो बर्मीज वॉर और एंग्लो सिख वॉर, ये चारों वॉर एक क्वेश्चन से कवर हो जा रहा है, ठीक है। तो इसको आप उस तरीके से ग्रैब कर सकते हो, ठीक है। फिर अगर देख लो, which of the following mountain tribes did the British first come into contact with with the grant of Diwani in the year 1765। तो यहाँ दीवानी की बात होगी, माउंटेन गारो खासी जयंतिया वाली जो रीजन थी उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे किस तरीके से इफेक्ट हुआ था। तो ये सिविल सर्विस के क्वेश्चन है, कुछ स्टैंडर्ड क्वेश्चंस थे, तो मैं उसी तरीके क्वेश्चन डालूंगा जो थोड़ा आपको परेशान करेगी, या फिर वैसे क्वेश्चन जिसमें कम से कम चार पांच बेसिक कंसेप्ट आपके, आपके डिक्शनरी में ऐड हो जाए, ठीक है। इसी के साथ अब देख लो कुछ UPPCS के प्रीलिम्स के क्वेश्चन रहेंगे, जो अच्छे क्वेश्चन होंगे उसको हम लोग उसी तरीके से डील करेंगे, ठीक है। तो मैं आपको बता दे रहा हूँ ये स्टैंडर्ड रहेगा, ठीक है। तो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है कि आप मेरे टेली, टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो इंटेंगल्ड फोटोन पे, या फिर आईपी सिंप्लीफाइड वाले पे मैसेज कर लेना। अगर आप रेस्ट्रिक्टेड हो टेलीग्राम पे, ठीक है, तो आप मुझे मेल कर सकते हो I S P C simplified at the rate Gmail dot com पे। वहाँ पे आप आराम से फिर डिस्कस हो जाएगी किस तरीके से क्लास स्टार्ट करेंगे। एक ग्रुप बनेगी जो कि ऑलरेडी बन चुकी है, ठीक है, उसमें ऐड कर दूंगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, डेली शेड्यूल में सुबह सुबह एक वीडियो डालूंगा जिसमें आपको डेली शेड्यूल मिलेगी। वो शेड्यूल को आप फॉलो करोगे, मैं सोर्स भी मेंशन कर दूंगा उस शेड्यूल में, अच्छे से बहुत ही अच्छे तरीके से कर लेना। उसके बाद हम लोग शाम के समय, शाम के समय में आपको उस जो क्वेश्चंस मिल जाएंगे उस क्वेश्चंस को आप खुद से लगाने की कोशिश करना एक दो घंटे में, जो भी लग जाए ठीक है, अच्छी बात है, आंसर खुद अपने सीट पे लिख लेना, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि चलो ठीक है, तो आप ईमानदारी से आप मार्क्स भी बता सकते हो, एक ग्रुप हो जाएगी डिस्कशन वाली, उसके बाद वीडियोस आपको मिल जाएगी इसकी, ठीक है, तो आप उसको आराम से देख लेना। तो ये हमारा क्वेश्चन का पैटर्न रहेगा, तो आप समझ सकते हो ये आपको बेनिफिट जरूर देगा एग्जाम, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो देखिए आपको अगर हेल्प मिलता है तो इसको रखिए, इसको मैंने पेड रखा है, इसकी कोई वजह है, इस पर मेहनत लगेगा, टाइम लगेगा, एफर्ट लगेगा, तो उसको भी काउंट करना जरूरी है। और ठीक है, तो ये रहेंगे कुछ, देखो ये एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस हैं <clears throat> जो एनसीईआरटी से फ्रेम्ड रहेंगे, और एनसीईआरटी में कहाँ से रहेंगे क्या रहेंगे वो मैं ऑलरेडी मेंशन कर दूंगा, टॉपिक्स जो दूंगा उससे पहले, ठीक है। तो this is all about our prelim simplified you can say, और NCERT plus reverse MCQ solving batch, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हो if you are interested in making it consistent, ठीक है। तो जो भी डाउट्स होंगे आप इस कमेंट सेक्शन में पूछ देना, उसको हम लोग क्लियर कर लेंगे। Thank you.